एवरीवन, मॉडर्न हिस्ट्री का एक नया लेक्चर लेकर मैं आपके सामने हाजिर, ठीक है। तो ये एमसीक्यू बेस्ड है, ठीक है। आपको पता है कि हमने मॉडर्न हिस्ट्री सारी कंप्लीट कर ली है। जो भी नए बच्चे हमारे साथ जुड़े हैं उनसे ये मैं पहले कुछ गुजारिशात करता हूँ। VLW के लिए यहाँ पर फ्री ऑफ कॉस्ट कोचिंग करवा जा रही है, ठीक है। और हमने कंप्यूटर अप्रॉक्सीमेटली 80% ख़त्म कर लिया है, ठीक है। तो नेक्स्ट टू फ्राइडेज में दो तीन उसके मैराथन क्लास लाऊंगा तो वो ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। और उसके बाद फिर MCQs कभी कभी उसके करते रहेंगे, ठीक है। तो रही बात हमारे जीके की, इसमें हमने मॉडर्न हिस्ट्री ख़त्म कर लिया, ठीक है। ट्रांसपोर्ट एंड कम्युनिकेशन ख़त्म कर लिया, रिवर्स एंड डाइक्स ख़त्म कर लिए, हमारा physical feature, physical and political feature चल रहा है, ठीक है। तो चलिए आज का फर्स्ट लेक्चर शुरू करती है, लेकिन शुरू करने से पहले आपको पीडीएफ की पड़ी होती है। पीडीएफ आपको मिलेगी हमारे टेलीग्राम चैनल पे, उसका लिंक मिलेगा इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या सारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। और हमारे डिफरेंट सोशल मीडिया हैंडल्स हैं, वहाँ पर आप जाकर उनको ज्वाइन कीजिए। जैसे हमारे Facebook का इसी, इसी नाम से ग्रुप है, वो मतलब पेज है, तो आप भी उसको भी जाकर फॉलो कीजिए, ठीक है। चलिए लेक्चर शुरू करते हैं, ठीक है। ये एट्थ लेक्चर है, बाकी जो नया बच्चा है वो जाकर पहले ओल्ड सेवन भी देख लीजिए, ठीक है। Who presided, ठीक है, who presided over the Banaras session of Indian National Congress in 1905, किसने किया था? गोपाल कृष्णा गोखले ने, ठीक है। In which year Gopal Krishna, Gopal Krishna Gokhale founded Servant Society of India. पहले आपको एक क्वेश्चन निकल गया, सर्वेंट सोसाइटी ऑफ इंडिया किसने डाली थी? गोपाल कृष्णा गो-, गोखले ने। कब डाली थी? 1905 में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखना अच्छे से। ए ग्रेजुएट एट, ये JKSSB में ऐसा क्वेश्चन नहीं आ सकता, लेकिन मैंने एक रिदम उठाई थी तो मैंने ये भी डाल दिया, ठीक है। ए ग्रेजुएट एट एटीन, अच्छा eighth at eighteen professor and associate editor of the Sudharak at twenty, मतलब अठारह साल में ग्रेजुएट हो गया था, बीस साल में ये प्रोफेसर बन गया। And secretary of the Sarvajanik Sabha of the provincial conference में बन गए थे पच्चीस साल के, ठीक है। Secretary of the National Congress twenty nine साल के, leading to the witness before the important royal commission nine इकतीस साल के, द प्रोविंशियल लेजिस्लेचर चौंतीस साल के बन गए थे। इंपीरियल लेजिस्लेचर एट थर्टी सिक्स के हो गए थे। President of the Indian National Congress में थर्टी नाइन के बन गए थे। The patriot whom Mahatma Gandhi himself regarded as his master, ठीक है, जिसको महात्मा गांधी ने अपना मास्टर माना। ये बायोग्राफी किसकी है याद रखना, ये क्वेश्चन अच्छे से एक बात याद रखना, अगर किसी को कुछ भी इसके बारे में पता नहीं है, सर ये कैसा आया, ये कैसा क्वेश्चन आया, तो महात्मा गांधी का पॉलिटिकल गुरु कौन था, तो यही इतना ही मानिए आप लास्ट पे याद रखिए, तो वो थे Gopal Krishna Gokhale. That is third one is correct, ठीक है। अच्छे से आपको यहाँ एक पॉइंट से समझ आ जाएगा महात्मा गांधी किसको मास्टर मानते हैं, गोपाल कृष्ण गोखले को। Gopal Krishna Gokhale presided over the session of Congress in, तो ये तो मैंने आपको अभी कितने बार बोला, तो 1905 का, ठीक है। Which of the following leaders presided over the Congress session in Kolkata 1906, 1906 में किसने? हमारे Dadabhai Naoroji. Congress passed Swaraj resolution. Next question number six, Swaraj resolution year of 1905, the purpose of the resolution क्या था, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सिक्स, उसका पर्पस क्या था, तो that is direct में डायरेक्ट आपको आंसर ले जाता हूँ, to secure the self rule. याद रखना बहुत बार आता है वर्ड स्वराज का मतलब क्या है, सेल्फ गवर्नमेंट या सेल्फ रूल, ठीक है, ये आप लोग अच्छे से याद रखना। Swaraj is an national demand for the first made by, ये क्वेश्चन पता है क्या, ये सिक्स क्वेश्चन है, सिक्स क्वेश्चन मैं आपको दो तीन पेपर्स अगर आप बोलोगे तो मैं वहाँ पर सिक्स शॉट उठा के आपको दूंगा। डिक्टो JKSSB वालों ने एक वर्ड भी नहीं चेंज किया है और यही डाला है, ठीक है। मैं जो भी क्वेश्चन यहाँ पर लाता हूँ ना, ठीक है, ये JKSSB वालों ने ऐसे ही क्वेश्चन डाले हैं, इनमें वर्डिंग भी चेंज नहीं की है, ठीक है। Swaraj as the national demand for the first made by, किसने स्वराज बोला था, तो पहले पहले हमारे ये दादा भाई नौरोजी ने बोला था। Next question, in which of the following session of Indian National Congress the word Swaraj was uttered for the first time, किस सेशन में, याद रखना कोलकाता सेशन था 1906 का, ठीक है। The first leader of the to be used word Swaraj was, पहले पहले किसने याद ये वर्ड स्वराज यूज किया था, मैंने आपको लेक्चर्स में पढ़ाया था, दयानंद सरस्वती, ठीक है, अच्छे से याद रखना। Go, go back to Vedas. Dadabhai Naoroji was formally known as, क्या बोलते थे इसको, grand old man of India. मैंने grand old man of Gujarat, South India, women सारा कुछ पढ़ाया है, ठीक है। First Indian elected the president the British House of Commons was Dadabhai Naoroji, who contest the elect contest the ticket. कहाँ मतलब किस टिकट पे, मतलब कौन सी पार्टी के टिकट पे इन लोगों ने इसने इलेक्शन लड़ा था, तो ये लड़ा था हमारे लिबरल पार्टी पे। याद रखना अच्छे से, अभी क्वेश्चन आएगा अभी एक सामने, ठीक है, कि कौन सी पार्टी थी, तो हमारे फर्स्ट इलेक्टेड किसने किया था, ये दो क्वेश्चन निकलते हैं यहाँ से। पहले कौन निकला तो गांधी, ये दादा भाई नौरोजी, ठीक है, इंडियन में से, ठीक है, किस पार्टी से, लिबरल पार्टी थी। Who was called grand old man of India, ये तो आपको अभी पहले पहले क्वेश्चन में आया, अब भी तो ए पार्ट है Dadabhai Naoroji. Next question number 12, who among the following is known as the title of grand old man of India, तो दादा भाई नौरोजी। याद रखना ये क्वेश्चन बहुत आए हैं तभी मैं रिपीटेशन इनकी लाता हूँ। Which one of the following statement is not correct about the Dadabhai Naoroji, याद रखना। पहला, ही रोट the book अच्छा poverty and un British rule of India, बिल्कुल ये वाला सही है, याद रखना ये इसकी बुक का नाम है poverty and un British rule of India. He worked as a professor of Gujarat, Gujarat in the University of London, बिल्कुल। He laid the foundation of women's education in Mumbai, बिल्कुल। He elected as a member of parliament in the ticket of Conservative Party, क्या बोला था मैंने अब यार, लिबर, लिबरल पार्टी, ये तो कंजर्वेटिव है, बिल्कुल गलत। Third one is, fourth one is correct, that is यही वाला इसका करेक्ट आंसर है, ठीक है, D part is correct. In which of the following statement is not correct about the Dadabhai, कौन सी करेक्ट नहीं है, ठीक है, पहले भी वही थी अभी भी वही थी, याद रखना। मतलब He was the first Indian to appointed as the professor of mathematics and physics in the College of Bombay. He was elected as a member of British Parliament in 1892। याद रखना 1892 में ये ब्रिटिश पार्लियामेंट में बने थे, ठीक है। ये वाला भी करेक्ट है, ये वाला भी करेक्ट है। अब थर्ड वन है। अच्छा, ही स्टार्टेड द जनरल जनरल अच्छा he started the Gujarati journal Rashtra Guftaar, ये भी दादा भाई नौरोजी की थी मतलब। अच्छा, for four times he had presided Indian National Congress, नहीं बल्कि ये याद रखना three times he presided Indian National Congress. तो इस क्वेश्चन का भी करेक्ट आंसर होगा that is D part. Question number 16, who was the first Indian to be elected as the British Parliament? British Parliament में पहला कौन इंडियन इलेक्ट हुआ? तो अभी तक ये क्वेश्चन पढ़े तो कौन होगा? Dadabhai Naoroji. At first session was the Indian National Congress divided into two, into two groups, Naram Dal and Garam Dal. कहा कि कौन सा सेशन था जब क्या इंडियन नेशनल कांग्रेस डिवाइड हो गई नरम दल एंड गरम दल में? तो ये था Surat split. Where did the Indian National Congress got divided into two wings, moderate and extremist? कब, कहाँ? ये तो अभी हमने पढ़ा सूरत स्प्लिट 1907। तो वहाँ पर तो क्या लिखा था? मॉडरेट्स एंड एक्सट्रीमिस्ट्स यहाँ लिखा था नरम दल एंड गरम दल। मैंने आपको लेक्चर्स में अच्छे से समझाया है, मैंने बोला था वो यंग थे, वो ओल्ड थे, ठीक है। The president of the Surat session of the Indian National Congress, Surat session के कौन से थे हमारे? तो ये थे राज बिहारी घोष, ठीक है। The four resolutions were passed at the famous Calcutta session of Indian National Congress in 1906. The question was either retention or rejection of these four resolutions became the cause of the split of Congress at six at the next Congress session held in Surat. ठीक है, चार सेशन किए गए थे कब? 1906 में, जो रिजेक्शन हो गए। Which of the following is in not resolution, कौन सा नहीं था इसमें? अच्छा, alignment of partition of Bengal बिल्कुल ये वाला नहीं है, क्योंकि ये तो, ये तो फिर बाद में उन लोगों ने किया। बाइकाट ये वाला था, नेशनल एजुकेशन था, स्वदेशी मूवमेंट था, तो इसका करेक्ट ऑप्शन आएगा ऑप्शन नंबर 1, ठीक है। कौन सा नहीं था, ठीक है, ये हमें बोलना है not. The process of split of Congress in the early years of twenty century begin over, मतलब कब हुआ प्रोसेस ऑफ सेशन इसका? Strategies of the Congress movement बिल्कुल हुआ, objectives of the Congress and participation of the peoples in the Congress, all of the above is correct. Surat split of Surat in Indian National Congress was held, तो ये 1907। When was the first partition of Indian National Congress was held, कब हुआ फर्स्ट पार्टीशन? तो याद रखना सूरत स्प्लिट 1907 में। सूरत स्प्लिट लेड बाय, तो कौन थे यहाँ थे? ये बीजी तिलक, ठीक है।
Question number twenty five, what was the reason, main reason of for the split of Indian National Congress split in 1907? Main reason क्या हुआ, ठीक है। Question number twenty five, introduction of communalism into the into the Indian politics by the Lord Minto, नहीं। Extremists lack of faith in the capacity of moderators and negotiate with British, बिल्कुल यही वाला करेक्ट है, ठीक है। उनको लगता था ये कुछ नहीं कर सकेंगे ब्रिटिशर्स के सामने। ये जे के ए एस जिसका अभी रिसेंटली रिजल्ट निकला, ठीक है, उसके प्रीलिम्स में ये पहले दोनों क्वेश्चन मिक्स करके एक ही क्वेश्चन डाला था, ठीक है। In 1906 Muslim League was founded at, तो ये याद रखना ढाका में, ठीक है। All India Muslim League was founded in the year of 1906। Who among the following was the founder of All Indian Muslim League? याद रखना फाउंडर कौन थे, तो नवाब सलीमुल सलीमुल्लाह Khan. The founder of Muslim League was, ठीक है, फिर वही क्वेश्चन आया तो क्या आएगा, हमारे नवाब सलीमुल्लाह खान, ठीक है। लियाकत अली नहीं, शौकत अली नहीं थे, ये नॉन कॉपरेशन मूवमेंट के थे, और एम ए जिन्ना तो नाइनटीन नाइनटीन थर्टीन में जाकर किसे मुस्लिम लीग से लड़े थे, मतलब ज्वाइन किया था, ठीक है। ये मैंने अच्छे से लेक्चर्स में समझाया, ठीक है, सारा कुछ। तो अगर किसी ने लेक्चर्स नहीं देखे तो लेक्चर पहले प्लीज़ देखिए, फिर आप एम सी क्यूज़ पे आइए, आपको समझ आ जाएगा। Who was the first president of Muslim League? Muslim League का पहला कौन था, तो याद रखना आगा खान फर्स्ट, आगा खान, ठीक है। The annual session of Muslim League in the year of 1907 was held at, मतलब कहाँ पर हुआ था, तो ये भी याद रखना, ये हुआ था कराची में। ये सेशन थोड़ा इंपॉर्टेंट है तभी यहाँ पर रखा है, अदरवाइज मुस्लिम लीग का कोई ज़रूरत नहीं है रखने का, ठीक है। चलिए बाकी याद रखिए, सेशन को ज़रूर लाइक कीजिए, ठीक है, और शेयर कीजिए, ठीक है, ताकि हमारे साथ बहुत बड़ी फैमिली बन जाए, ताकि हमको भी पता चले कि आप कितनी मेहनत करते हो और आपको पता चले कि मैं आपके लिए कितनी मेहनत करता हूँ, ठीक है। इंशाल्लाह और भी हमारे साथ कुछ टीचर्स जुड़ रहे हैं, ठीक है, तो आपको पता चलेगा कि यहाँ की फैकल्टी मेंबर्स कितनी अच्छे पढ़ा रही है और इंशाल्लाह यहाँ से आपकी सिलेक्शन ज़रूर होगी। With reference to the Indian national Indian freedom struggle, which one of the following statement is not correct? कौन सा करेक्ट नहीं है? तो मैं अगर इतना बड़ा पढ़ूंगा तो टाइम आपका वेस्ट होगा, तो इसलिए आप अगर आपको टाइम आएगा तो आप पहले क्या कीजिए, वीडियो को पॉज करके फिर देखना, ठीक है। कौन सा करेक्ट नहीं है अच्छे से याद रखना, ठीक है। अच्छा, Hakim Ajmal Khan was one of the leader of start nationalist and militant Ahrar movement, बिल्कुल सही है। When the Indian National Congress was founded formed, अच्छा सैयद अहमद खान अपोजिट it, बिल्कुल सही है, मतलब ये सर सैयद अहमद खान इसके अपोजिट थे, ठीक है, वो तो हर वक्त अपोजिट रही। The All Indian Muslim League which was formed in 1906 vehemently opposite to the partition of Bengal and separate electorate, बिल्कुल गलत है ये वाला, ठीक है, वो तो चाहते थे, ठीक है, सेपरेट इलेक्टोरेट, ठीक है, इलेक्टोरेट। चलिए next question, question number eight, The Muslim deputation Minto met Minto in 1906 at Shimla and pleaded for, किस लिए? ताकि हम मतलब क्या separate electorate for the Muslims. तो ए वाला ही करेक्ट है क्वेश्चन नंबर एट का, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एट ए वाला करेक्ट है, ठीक है। यहाँ से क्वेश्चन नंबर नाइन है, याद रख लेना, ठीक है। ये थोड़ा सा मिसप्रिंट हुआ जब A London branch of the All Indian Muslim League was published in 1908, ठीक है, जो अंडर द प्रेसिडेंसी ऑफ प्रेसिडेंट कौन था वहाँ पर, तो याद रखना वो था हमारे अमीर अली, ठीक है, आमिर अली, ठीक है। इस तरह आज का लेक्चर इख्तिताम पहुँचता है, ठीक है। तो बाकी आपको पता है मैंने जो कुछ आपको बोला है, आप जाकर मतलब क्या बाकी जितने मैंने लेक्चर्स देखे इंशाल्लाह मैंने मुख्तसर कंटेंट दिया है, यहीं से बना के दिया है, लेकिन बेस्ट होगा, ठीक है। तो आप लोगों से गुजारिश है, आप वीडियो को जब देखते हो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और टेलीग्राम हमारा चैनल वहीं वो, वो भी ज्वाइन कीजिए, और हमारे डिफरेंट सोशल मीडिया हैंडल्स हैं उनका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो आप वो भी हमारे साथ ज्वाइन कीजिए। बाकी कोई आपकी कोई क्वेरी क्वेरी हो, मतलब इम्प्रूवमेंट लाने की ज़रूरत हो कहीं पर हो, तो मैं हमें वो मतलब इंशाल्लाह ज़रूर हम लेंगे, ठीक है। बाकी थैंक यू सो मच।